इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर खाजिपूर सेमो साहब के बगल में आयरुवेद की डिगरी के आधार पर किये जारे प्रसव सहीद सभी ऑपरेशन सूर्या क्लीनिक एंड हॉस्पिटल में महिलाओं की डिलेवरी और सभी ऑपरेशन किये जारे हैं बेधड़क खबर खाजिपूर से हैं जहां आधर्श बाजार स्थेत सूर्या क्लीनिक एंड हॉस्पिटल में बेधड़क महिलाओं के प्रसव सहीद सभी छोटे बड़े ऑपरेशन किये जारे हैं जैसे ऑपरेशन में बच्चे पैदा करना ट्यूमर, हार्निया, अपैंडिक्स, पित की थेली, हाइड्रोसिल, बच्चे दानी साइध कई ऑपरेशन किये जारे हैं मिली जानकारी के मताबिक रजिस्ट्रेशन किसी और के नाम से है और OPDB किसी और का है लेकिन मौके पर कोई नहीं रहता अईरवेद की डिगरी की आधार पर महतरमा खुद भी ऑपरेशन करती है इतना ही नहीं बिना किसी डिगरी के साथ में पती भी हर्णिया और हाइड्रोसिल का चेक अप कर सुयम दवा लिखते हैं और सुवीधा की बात करें तो फायर ब्रिगेट भी नहीं है ऐसी कोई चीज नहीं है जो एक लीगल हॉस्पिटल में रहती है जब इसके संबंद में हमारे समवादाता ने डॉक्टर कंचन गुपता से बात की तो उन्होंने कहा कि हाँ आयरुवेद की डिगरी के आधार पर हम सभी ऑपरेशन कर रहे हैं बगल में ही सरकारी अस्पिताले मरीजों को बहला फुसला कर मोटी रकम वसूल की जा रही है B.A.M.S के आधार पर धरले से सब ऑपरेशन किये जा रहे है सबसे बड़ी बात तो यह है कि बगल में ही C.M.O. आफिस है आखिर किसकी शेह पर C.M.O. साहब के बगल में आईरवेद की डिगरी के आधार पर सभी ऑपरेशन किये जा रहे है सरकारी अस्पितालों में खरीबों का सही डंग से इलाज नहीं होने के अभाव में ऐसे अस्पितालों में जाकर अपना इलाज कराने के लिए मरीज बेबस हो जाते है जिसका लाब बिना डिगरी धारक और बिना लाइसेंस वाले डॉक्टर और हॉस्पितल उठाते है जहां मरीजों से इलाज के आड में मोटी रकम वसुली जा रही है सवाल यही कि आईरवेद की डिगरी पर आखिर कैसे सभी ऑपरेशन किये जा रहे है अगर मरीज के साथ कोई घटना हो जाती है तो ऐसे में बिना किसी डिगरी धारक डॉक्टर अपनी दुकान बनकर फरार हो जाते है फिर भुगतना मरीज को पड़ता है खाल आखिरेशन का अपकर आखिर की डिगरी पर आखिर कर सकती है इत्व में आखिर देशन हेजपश हो जाते है इसके तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहें इंडियन टीवी नियूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीजियो को शेयर जरूर कीजिए धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली खबर के दाद